अतीक के जनाजे में तीन बार फकड़ी गई शाइस्ता, पुलिस की याँखों में धूल चोक कर आखिर कहां गाइम हो गई शाइस्ता, पुलिस की फकड़ में आकर भी निकल गई आइस्ता, पुलिस को डूड़ने से भी नहीं मिल रही अप साइस्ता, आखिर किस्से है उसका वास्ता योगी आदितनात का आदे जल्द पकड़ो निकालो कोई भी रास्ता आपको बताते अतीक एहमत के परिवार पर अब संकटों के बाद अल्चाय हुए हैं पहले अतीक एहमत के बेटेक अशुत का एंकाउंटर उसके बाद अतीक और असरफ की अत्या अब पुलिस के पास बस दो ही टार्गेट बचे हैं अतीक एहमत की पत्नी शाहिस्ता परवीन दूसरा अतीक एहमत का बंबाज गुड़ो मिसलिए इन दोनों को डूड़ने के लिए पुले सब खाक चान रही है वहीं शाहिस्ता परवीन की गरबतारी के लिए योगी आदितनात ने भी नि पहिलाई थी जिसके बाद पुलिस सकते में आई और शानवीन की आलांकि तीन बार ऐसा हुआ कि ऐसा लगा साइस्ता परवीन अब पुलिस की गरप्त में आ गई है और मीडिया करमी भी पूचने लगे साइस्ता साइस्ता क्या कहोंगी साइस्ता लेकिन थोड़ी देर पाई कि वो कबरिस्तान तक पहुंचे आपको बता दे जनाजे में पहुंचने की बड़ी हल्चल थी और वहें हज्जारों की संख्या में भी पुलिस के लिए साइस्ता पर नजर रखना भी मुस्किल था हालांकि बड़ी तादात में बुर्खे में महिलाएं भी पहुंच रही थी हालांकि पूरे माबले में योग्यादितनात के शक्तान देश हैं कि जल से जल साइस्ता पर बीन को गरबतार कर लिया जाए साहिस्ता परबीन पर 50,000 का इनाम भी है बहें दरदर घूम रही पुलिस साहिस्ता परबीन को ढून रही है और ये भी अहम हो जाता है कि साहिस्ता परबीन का बेटा असद एंकाउंटर में मारा गया उसके बाद पुलिस का सड़ी मैती कहमद की भी मौत हो गई लेकिन अभी तक साहिस्ता परबीन को पुलिस नहीं कोच पाई योगि आज इतना आतने नर्देश देकर कहा है कि पुलिस आहिस्ता आहिस्ता काम ना करे साहिस्ता को जल्दी पकड़े रिल्दी पुलिस नहीं को जल्दी मौत हो भी मौत हो जल्दी पुलिस आहिस्ता का साहिस्ता आहिस्ता आहिस्ताःू कर च brick वाद़े। झाल झाल